Hello everyone. So again मैं आपके साथ हूँ with lecture number 14 and uh, we will discuss what is subnet mask and uh, CIDR value, right? So CIDR stand for classless inter-domain routing. आप लोगों ने दो चीजों का कॉन्सेप्ट सुना होगा। जब भी हम अपने सिस्टम को एक आईपी एड्रेस एलोकेट करते हैं तो आईपी के साथ हमें उसका एक नेट मास्क या फिर जिसको आप Subnet Mask बोलते हैं, दोनों ही चीजें हमें एलोकेट करने होते हैं और ये डिसाइड करना होता है कि क्या आईपी और क्या नेट मास्क हम अपने सिस्टम को असाइन करने वाले हैं, एलोकेट करने वाले हैं, राइट। तो इंटरव्यू में एक क्वेश्चन भी आपसे पूछ लिया जाता है कि Subnet Mask एग्जैक्टली होता क्या है and what are the default subnet mask for class A, class B and class C, right. तो Subnet Mask का एक सिंपल सा डेफिनेशन अगर आपको बताना पड़े तो आप सिंपल में आंसर कर सकते हैं। It defines the number of network and host bits inside the given IP address or network address, right? Simple language में एक आईपी एड्रेस में या नेटवर्क एड्रेस के अंदर आपको ये पता करना है कि कौन से बिट्स मेरे नेटवर्क के हैं और कौन से बिट्स मेरे होस्ट के हैं। तो ये जो आपको एग्जैक्टली आइडिया या एक ओवरव्यू या आपको पता चलता है वो with the help of subnet mask के थ्रू, यानी कि Subnet Mask ही आपको बता के देगा कि पर्टिकुलर गिवन आईपी एड्रेस में कितना पोर्शन आपका नेटवर्क के लिए रिजर्व है और कितना पोर्शन आपका होस्ट के लिए रिजर्व है, राइट। और Subnet Mask में जब आप उस नेट मास्क का बाइनरी नंबर सिस्टम में कैलकुलेशन करते हैं, और मैंने आपको बताया था सिस्टम जनरली जो अंडरस्टैंड करता है वन और जीरो को, तो Subnet Mask में बाइनरी सिस्टम में अगर आपका वन आएगा तो उसका मतलब होता है ऑन बिट, और वन को ही मैं यहाँ पे बोल रहा हूँ जितने भी नंबर ऑफ आपके ऑन बिट्स होंगे, राइट। Subnet Mask में अगर आपने कॉन्टिन्यूसली काउंट किया और आपको लगता है कि एट बिट्स मेरे को ऑन मिले हैं, तो Subnet Mask जो होगा two five five dot zero dot zero dot zero. कैसे होगा मैं अभी अभी आपको समझाऊंगा, लेकिन अभी के लिए आप ये मान के चलें आप Subnet Mask का बाइनरी में अगर आप कैलकुलेशन करते हैं और ऑन बिट का मतलब वन होता है, ऑफ बिट का मतलब होता है जीरो, तो जितने नंबर ऑफ ऑफ बिट्स होंगे उनको मैं होस्ट बिट बोल रहा हूं यहाँ पे, और जितने भी नंबर ऑफ ऑन बिट्स होते हैं उनको हम बोलते हैं network bits, right. Default subnet mask की अगर मैं आपसे बात करता हूं, class A, class B and class C, अगर आप क्लास ए का आईपी अपने सिस्टम को एलोकेट करते हैं तो generally most of the cases में we assign the default subnet mask 255.0.0.0, या इसी का एक नोटेशन आप in form of classless interdomain routing या फिर जिसको आप CIDR value बोलते हैं, या तो आप सिस्टम पे स्लैश एट आप एलोकेट कर सकते हैं या फिर 255.0.0.0 ये भी आप एलोकेट कर सकते हैं एज अ नेट मास्क। इसका मतलब एक ये भी होता है कि आपका टोटल आईपी एड्रेस जो होता है वो 32 बिट्स का होता है और उसके इक्वल में Subnet Mask भी आपका 32 बिट्स का होता है। ये चीज आपको ध्यान रखना है। Subnet Mask और आईपी दोनों ही रिप्रेजेंट किए जाते हैं डेसिमल नंबर सिस्टम में, और मैंने आपको बताया था कि we have the four octet, four bytes का ही आपका Subnet Mask होता है, फोर बाइट्स का ही आपका एक आईपी होता है, और वन बाइट इक्वल टू या वन ऑक्टेट इक्वल टू मैंने आपको बताया था एट बिट्स, यानी कि we have the four different octet in subnet mask as well in the IP address, right. तो आपके जो क्लास ए के जितने भी एड्रेस होते हैं उनके स्टार्टिंग के जो एट बिट्स आपके होते हैं रिजर्व होते हैं नेटवर्क पोर्शन के लिए, क्योंकि डिफॉल्ट हमारा जो नेट मास्क क्लास ए का होता है that is 255.0.0.0, right. और लास्ट के जो आपके 24 बिट्स होते हैं they are reserve for the host addresses. मतलब आप अपने लिए अगर आईपी कैलकुलेशन करना चाहते हैं, वैलिड आईपीज आपको अगर उस नेटवर्क के लिए चाहिए तो आप 24 बिट्स में चेंजेस करके आप अपने आईपीज को कैलकुलेट कर सकते हैं। सेम ऑर्डर में क्लास बी के नेट मास्क की मैं आपसे बात करता हूं तो वी हैव द 255 डिफॉल्ट जो Subnet Mask आपका होता है 255.255.0.0, that means CIDR notation में इसको आप स्लैश सिक्सटीन भी लिख सकते हैं, और इसके अकॉर्डिंग 16 बिट आपके रिजर्व होते हैं नेटवर्क के लिए और 16 बिट आपके रिजर्व होते हैं होस्ट के लिए, राइट। क्लास सी के लिए अगर हम बात करते हैं तो डिफॉल्ट नेट मास्क जो आपका होता है दैट इज 255.255.255.0। इसको CIDR के फॉर्म में आप स्लैश ट्वेंटी फोर भी लिख सकते हैं, and according to bits allocation 24 bits हमारे रिजर्व होते हैं फॉर नेटवर्क और लास्ट के जो 8 बिट्स हमारे रिजर्व होते हैं फॉर होस्ट, राइट। अब यहाँ पे सबसे पहले समझने वाली बात ये है कि हम लोग ये कैसे डिसाइड कर रहे हैं कि इतने बिट्स आपके नेटवर्क के हैं और इतने बिट्स आपके होस्ट के लिए रिजर्व हैं। तो आपसे कभी भी ये पूछा जाए ना कि गिवन आईपी एड्रेस में With the help of subnet mask आप ये कैसे आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि कितने बिट्स नेटवर्क के हैं और कितने बिट्स आपके होस्ट के हैं, राइट। तो एक एग्जांपल के थ्रू मैं आपको इसको समझाता हूं। जैसे कि सपोज करो मैंने एक आईपी एड्रेस यहाँ पे लिखा हुआ है 10.0.1, राइट, और लेट सपोज इसका जो नेट मास्क आपने यूज कर रखा है दैट इज 255.0.0.0। आपसे पूछा जाए कि इस गिवन आईपी एड्रेस में हाउ कैन यू से कि कितने बिट्स आपके नेटवर्क के हैं और कितने बिट्स आपके होस्ट के हैं, तो अभी आप ना सिंपल बता सकते हैं कि सर ये डिफॉल्ट क्लास ए का आईपी एड्रेस है और इसका जो नेट मास्क आपने ले रखा है वो भी डिफॉल्ट आपने यूज कर रखा है। लेकिन इसका एक इन डेप्थ भी आपको अगर आंसर करना पड़े तो सिंपल एक इजी वे होता है कि आपका जो डेसिमल नंबर में नेट मास्क लिखा हुआ है उसका सबसे पहले आप बाइनरी सिस्टम में जो रिप्रेजेंटेशन होता है वो आप काउंट कर लें, राइट। जैसे कि 255 का अगर आप बाइनरी नंबर में कन्वर्जन करते हैं डेसिमल टू बाइनरी, तो we generally put 8 times 1 in the first octet. You can count, you have the 8 times 1 and rest of the octet का जो आप बाइनरी सिस्टम में एलोकेशन करोगे that will be again 0.0, right. मतलब 8 टाइम्स 0 आपको लास्ट के ऑक्टेट में रखना है, ये आप मान के चलें, ठीक है। और यहाँ पे आपको क्लियर में समझ में आ रहा है, अगर मैं नंबर ऑफ ऑन बिट्स को कैलकुलेट करता हूं तो वी हैव टोटल काउंट 8, और अगर मैं जीरो बिट्स का काउंट करता हूं तो we have 24 off bits, right. That's why I am saying कि पहला जो आपका ऑक्टेट होता है that is reserve for the network, और लास्ट के जो 24 बिट्स होते हैं वो होस्ट के लिए रिजर्व होते हैं। और यही चीज मैंने आपका यहाँ पे लिखा हुआ है, एक Subnet Mask में जितने ऑन बिट्स होते हैं they are reserve for the network portion, और जितने ऑफ बिट्स आपके होते हैं they are reserve for the host portion, right. तो यहाँ पे आप सिंपल बता सकते हैं कि ये वाला जो पार्ट आपका है this is for network, and जो लास्ट के तीन ऑक्टेट आपको दिख रहे हैं these are the host portion. और इसका हमें एग्जैक्टली जो यूज केस हमारे सामने आता है when we start communicating the systems with each other, हम कैसे बोल सकते हैं कि मल्टीपल आईपीज एक नेटवर्क के पार्ट हैं या अलग-अलग नेटवर्क के पार्ट हैं। आपको लगता है कि हर एक आईपी का स्टार्टिंग 10 से हो रहा है और सबका नेट मास्क 255.0.0.0 आप यूज कर रहे हैं, तो आपको समझ में आएगा कि all systems belongs to same family या फिर सेम नेटवर्क से बिलोंग करते हैं। इसका मीनिंग ये होता है एग्जैक्टली, ठीक है। अब मैं आपको थोड़ा सा बताता हूं, आप ये बिल्कुल क्लियर करके आप बता सकते हैं। Same for the class B and class C. Class B का भी जो डिफॉल्ट नेट मास्क होता है, इनका भी बाइनरी कैलकुलेशन आप करते हैं तो you will get the 16 bits on and 16 bits आपके होंगे off. That's why I am saying 16 bit reserve for the network, 16 bits reserve for the host, right? Same order में क्लास सी की भी मैं आपसे बात करता हूं तो we have the 24 bits on by default, that's why I am saying 24 bits reserve for the network by default, और 8 बिट्स जो आपके रिजर्व होते हैं वो होस्ट के लिए होते हैं, राइट। अब थोड़ा सा मैं आपसे एक बात करता हूं कि on the basis of use cases आपसे एक इंटरव्यू में क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, what is the difference between class full IP address and classless IP addresses? When we start using the IP addresses, तो इसके फर्दर दो टाइप्स हमारे होते हैं आईपी एड्रेसेस के। यानी कि आपसे अगर कोई रैंडमली एक आईपी यहाँ पे लिखता है, सपोज करो 10.0.0.0, और आपसे पूछा जाए कि ये क्लास फुल आईपी एड्रेस है या क्लास लेस आईपी एड्रेस है, तो आप नहीं बता सकते इसको। बट आपसे यहीं पे उसने एक नेट मास्क यहाँ पे लिखा, सपोज करो आपने बोला कि यार ये क्लास ए का एड्रेस है, बिकॉज क्लास ए की जो रेंज होती है जीरो टू वन ट्वेंटी सेवन होती है, तो उसके बीच में इसका पहला ऑक्टेट टेन है, दैट मीन्स कि this IP belongs to class A, और आपने उसके बेसिस पे बताया कि this belongs to class full IP addresses. But how we are saying, कैसे हम इस चीज को जस्टिफाई कर रहे हैं या बोल रहे हैं कि ये जो एड्रेस है ये क्लास ए का है और क्लास फुल आईपी एड्रेस है। तो आपको एक चीज याद रखना है, जब भी आप किसी क्लास के एड्रेस को यूज करते हैं, एड्रेस भले ही आपका क्लास ए का है, बी का है या सी का है, किसी भी आईपी एड्रेस या नेटवर्क के साथ जब हम लोग उसका डिफॉल्ट नेट मास्क यूज करते हैं, अगर क्लास बी का आपने कोई एड्रेस लिया, लेट सपोज 172.25.0.0, तो इसका डिफॉल्ट Subnet Mask अगर आप इसके साथ यूज करके चल रहे हो तो ये दोनों ही एड्रेस आपके क्लास फुल होंगे। यानी कि क्लास फुल में हमारे पास कोई ऑप्शन नहीं होता टू ब्रेक माई नेटवर्क। ये चीज आपको ध्यान रखना है। We can not calculate the IP addresses further according to my need. तो उन एड्रेसेस को हम लोग बोलते हैं क्लास फुल आईपी एड्रेसेस। आपने सिंपल ये देखा कि एड्रेस क्लास ए का है तो net mask will be default 255.0.0.0। Same for the class B 255, मतलब एड्रेस आपने कुछ भी लिया, क्लास बी का रेंज हमारा होता है 128 से लेके 191, क्लास सी का हमारा होता है 192 से लेके 223, राइट। तो इनमें से कोई सा भी एड्रेस आप जब कैलकुलेट करना स्टार्ट करते हैं and when you just find the default net mask with the particular IP address, तो उस एड्रेस को, उस नेटवर्क को हम लोग बोलते हैं क्लास फुल आईपी एड्रेसेस।
आगे चल के आपसे ना इंटरव्यू में ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि CIDR Value का मतलब क्या होता है। तो एक चीज आपको ध्यान रखना है, कहीं कहीं पे आपने देखा होगा कि हमारा जो नेट मास्क है डेसिमल फॉर्मेट के नंबर में लिखा रहता है, जैसे आपका एक आईपी होता है। सेम ऑर्डर में आपने कहीं कहीं पे एक स्लैश के साथ एक न्यूमेरिक वैल्यू भी देखा होगा। Sometime this may be slash eight, sometime sixteen भी होता है, समटाइम ट्वेंटी फोर होता है, और इसके अलावा भी कुछ भी नंबर भी आपने देखे होंगे, राइट। तो CIDR Value का एग्जैक्टली मतलब क्या होता है? It is used to calculate और find out the subnet mask of classless IP addresses. एक चीज मैंने यहाँ पे बोला है, CIDR Value का जो यूज होता है ना, just to find out the subnet mask of classless IP addresses. But question यहाँ पे ये आता है कि क्लासलेस आईपी एड्रेसेस हम बोलते किसको हैं, यानी कि आप थोड़ा सा क्लोजली इन दोनों आईपीज पे अगर ध्यान देते हैं, आपको एग्जैक्टली देखने में ऐसा लग रहा होगा कि ये दोनों ही एड्रेसेस आपके सेम हैं, लेकिन दोनों ही एड्रेसेस में हम लोगों ने जो CIDR Value इसका ले रखा है वो अलग-अलग ले रखा है, और नेट मास्क है वो भी मैंने अलग-अलग ले रखा है। यानी कि दोनों एड्रेसेस को मैं ये कैसे बोल पा रहा हूं कि ये क्लासफुल है, ये क्लासलेस है। क्लासफुल मैं इसको इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि मैं इसके साथ जो डिफॉल्ट नेट मास्क यूज कर रहा हूं वो क्लास सी का है, और इसी एड्रेस को मैंने बोला कि I will just break this particular IP और एड्रेस विद स्लैश ट्वेंटी सिक्स, यानी कि मैंने उस क्लास का डिफॉल्ट मास्क यूज ना करके कुछ भी मैंने अलग से लिया। बट यहाँ पे एक चीज आपको याद रखना है कि हम आईपी एड्रेसेस के साथ अलग से क्या मिनिमम वैल्यू CIDR का ले सकते हैं, क्या मैक्सिमम वैल्यू हम लोग ले सकते हैं। तो मिनिमम जो CIDR का वैल्यू होता है that can be slash one, और मैक्सिमम जो होता है that can be slash thirty two. अब ये भी हम कैसे बोल रहे हैं कि स्लैश वन और स्लैश थर्टी टू होता है, यानी कि आपसे अगर मैं रेंडमली एक क्वेश्चन यहाँ पे बोलता हूं कि आपका किसी भी आईपी एड्रेस के साथ एक नेट मास्क लिखा हुआ है ये, अब इसका CIDR Value आप कैसे कैलकुलेट कर सकते हैं? तो दोस्तों इसका कैलकुलेशन का सबसे इजी तरीका होता है, जो भी नेट मास्क आपने ले रखा है, जो भी नेट मास्क आपने ले रखा है उस नेट मास्क में सिंपल आप decimal to binary conversion start कर दो पहले, ठीक है। अगर मैं 255 का आपसे बाइनरी कन्वर्जन कराता हूं तो this will be 8 times 1, again next octet में भी 8 टाइम्स आपका 1 होगा, and again next time this will be 8 again. But 192 का अगर आप बाइनरी कन्वर्जन करते हैं तो आप यहाँ पे देख सकते हैं, मतलब एक ऑक्टेट के 8 बिट्स को अगर आप ऑन भी कर दें, चाहे आईपी एड्रेस में चाहे Subnet Mask में, तो उसका बाइनरी कन्वर्जन हम कैसे करते हैं वो मैंने आपको यहाँ पे बता रखा है। 1 cross two raise the power 7, मतलब आपको पहले टोटल बिट्स को काउंट कर लेना है, तो we have the total 8 bits, right. और आप यहाँ पे 2 हमने क्यों लिया, क्योंकि बाइनरी नंबर का जो बेस होता है वो 2 होता है, राइट। बेस वैल्यू जो होता है that is 2, that's why I have just multiply 1, means ये 1 मैंने यहाँ से लिया, cross 2 raise the power, we start from the 0। Same order में इसको इंक्रीमेंट करते आपको जाना है अंटिल लास्ट बाइनरी वैल्यू। तो हमने ये सपोज किया है कि एक ऑक्टेट के 8 बिट्स को अगर हम ऑन भी कर देते हैं, चाहे आईपी एड्रेस में चाहे आपका एक Subnet Mask के अंदर, तो आपका जो मैक्सिमम वैल्यू जो कैलकुलेट होके आता है ना, दैट इज 255। यानी कि आप 2 रेज दी पावर 7 को कैलकुलेट करते हैं तो 128 आएगा, 1 cross 2 raise the power 6 को आप कैलकुलेट करते हैं तो 64 आएगा, 1 cross 2 raise the power 5 को आप कैलकुलेट करते हैं तो 32 आएगा, 1 cross 2 raise the power 4 को आप कैलकुलेट करते हैं तो 16 आएगा, सो ऑन। यानी कि इसका भी टोटल मैं अगर करता हूं तो दैट कैन बी 255। और ये चीज प्रूव होता है या प्रूफ होता है कि Subnet Mask या आईपी एड्रेस का एक ऑक्टेट का वैल्यू डेसिमल नंबर में ग्रेटर देन 255 से ज्यादा नहीं हो सकता। ये चीज आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो मैं आपका ये अभी यहाँ पे हम बात कर रहे थे कि हम लोग ये चीज कैसे कैलकुलेट कर सकते हैं। We have the subnet mask, अगर इसका मेरे को एक CIDR Value अगर निकालना पड़े तो 192 का अगर मैं बाइनरी के अगर मैं इसका कन्वर्जन करता हूं तो we have the 6 time 0 and you can say and 2 times 1, right, in the fourth octet. तो आप, आप देखो इस कन्वर्जन कन्वर्जन को करके ना आपको दो वैल्यूज पता यहाँ पे चलेंगे अभी। एक तो हम अपना with respect to net mask इसका CIDR Value क्या होगा वो भी हम बता सकते हैं, और दूसरा चीज अगर आपको ये बताना हो कि इस पर्टिकुलर आईपी एड्रेस में how many bits reserve for the network and how many bits reserve for the host, तो ये चीज भी आप बता सकते हैं। और आप यहाँ पे ना सिंपल बोल सकते हैं कि we have the 26 bits जो कि रिजर्व है मेरे नेटवर्क के लिए, और सिक्स जो बिट्स मेरे हैं वो रिजर्व है मेरे होस्ट के लिए। ये सिंपल आपको समझ में आ रहा है। और अभी आपको इस Subnet Mask का अगर CIDR value find out करना है तो सिंपल है, आप ऑन बिट्स जितने भी हैं उनको काउंट कर लो। तो we have the eight, eight plus eight sixteen, plus eight twenty four और plus two, that will be slash twenty six. That's why मैंने यहाँ पे ट्वेंटी सिक्स पहले से ही लिखा हुआ था, यानी कि मैं चाहूं तो इस आईपी के साथ स्लैश ट्वेंटी सिक्स भी लिख सकता हूं और विद रेस्पेक्ट उसका जो नेट मास्क होता है वो भी मैं कैलकुलेट कर सकता हूं। दोनों चीजें आपको पता होना चाहिए कि अगर हमको एक नेट मास्क दिया जाए तो CIDR value हम उसका कैसे फाइंड कर सकते हैं, और CIDR value अगर हमको दिया जाता है तो नेट मास्क उसका हम कैसे फाइंड कर सकते हैं। तो मैंने ना यहाँ पे इसीलिए देखो लिखा हुआ है कि मिनिमम जो CIDR value होता है वो स्लैश वन हो सकता है, मैक्सिमम स्लैश थर्टी टू, क्योंकि एक Subnet Mask का जो मैक्सिमम जो उसमें बिट्स होते हैं वो थर्टी टू होते हैं, राइट। चारों ऑक्टेट को अगर आप ऑन भी कर देते हैं तो we have the total thirty two bits, तो मैक्सिमम भी CIDR value आपका कितना हो सकता है, थर्टी टू हो सकता है। और how we calculate, जब हम Subnet Mask में नंबर ऑफ ऑन बिट्स को कैलकुलेट करते हैं तो वही वैल्यू एग्जैक्टली हमारा होता है CIDR का। ये चीज आपको ध्यान रखना है। Just for your knowledge test मैं आपका एक छोटा सा आपसे पूछ लेता हूं कि आपको अगर Subnet Mask दिया जाए तो how you can find the CIDR value, और CIDR दिया जाए तो आप नेट मास्क कैसे निकाल सकते हैं। Let's start. Let's suppose आपको यहाँ पे ऐसा कुछ एड्रेस आपको लिख के दिया, राइट, तो what will be the CIDR value for this net mask. तो आपको क्या करना है, सीधा सा 255 का सबसे पहले आप बाइनरी कन्वर्जन स्टार्ट करें, तो we will put eight times one, now two two four. तो 224 में आपको एक चीज ध्यान रखना है, सबसे पहले you will start the first bit. तो फर्स्ट बिट का जो वैल्यू यहाँ पे आप देख पा रहे हैं दैट इज 128। सेकंड बिट आपने ऑन किया, वैल्यू विल बी 64। 128 और 64 को आप ऐड करते हैं तो दिस विल बी 192। और 192 में अगर मैं 32 ऐड करता हूं, नेक्स्ट बिट को भी मैं ऑन करता हूं, तो we have the value triple one and rest of the values will be zero. यानी कि इन नंबर्स का 8 बिट्स का आप डेसिमल नंबर निकालोगे, जैसा मैंने आपको भी बता रखा है यहाँ पे, we start in sequential order. ये चीज आपको ध्यान रखना है। बिट्स को कभी हम राइट टू लेफ्ट नहीं ऑन करते हैं, हमेशा लेफ्ट टू राइट बिट्स को आपको ऑन करना है। तो पहला बिट अगर मैं ऑन करता हूं तो उसका वैल्यू 128 है, दूसरा ऑन करता हूं तो 64 है, तीसरा ऑन करता हूं तो 32, यानी कि we have the value triple one zero five times. और इसका डेसिमल अगर आप निकालोगे, यानी कि ये भी आपको ऑफ ही रखने हैं लास्ट वाले, ठीक है, 8 टाइम्स ऑफ। कहने का मतलब मेरा ये है कि अगर इसका CIDR value आपको अगर कैलकुलेट करना पड़े तो आप ऑन बिट्स को सिंपल कैलकुलेट कर लें। तो we have the 8 bits on and 3 bits, right. So total जो हमारे सामने जो CIDR value आ रहा है दैट इज स्लैश इलेवन, ये चीज आपको ध्यान रखना है, ठीक है। अब एक और आपकी नॉलेज टेस्टिंग के लिए एक नंबर मैं यहाँ पे लिखता हूँ, आपको बताना होगा कि इसका exactly what will be the CIDR value. Question मेरा ये है कि this is the valid net mask और नॉट। सबसे पहले तो पहले तो मैं अपना आंसर कर देता हूं। नेट मास्क में कभी भी हम कोई रैंडम वैल्यू पुट नहीं कर सकते हैं, आप ऐसा नेट मास्क यूज नहीं कर सकते हैं। लेट सपोज आपने बोला जीरो फिर two five five dot zero, this is the wrong and invalid net mask. Net mask के केस में जब भी हमारे बिट्स ऑन होते हैं सिक्वेंशियल ऑर्डर में, यानी कि हाउ आई कैन से कि ये एक आपका रॉन्ग है नेट मास्क, ये इनवैलिड है। अगर आप इसका बाइनरी कन्वर्जन स्टार्ट करते हैं ना, तो पहले बिट में, मतलब पहले ऑक्टेट में तो आपके 8 बिट्स ऑन होंगे, दूसरे ऑक्टेट में भी 8 बिट्स ऑन, ऑन होंगे, यानी यहाँ तक सब कुछ ठीक है। लेकिन थर्ड ऑक्टेट में आप जैसे ही जाते हैं डियर, तो 2 2 3 का अगर आप बाइनरी कन्वर्जन लिखते हैं तो आपने बोला सर पहले बिट को ऑन कर दो 128, दूसरा बिट मैंने ऑन किया 64, यानी कि 128 और 64 को हम ऐड करते हैं तो दिस विल बी 192। और 192 के बाद अगर मैं इस बिट को ऑन करता हूं तो ये 32 ऐड करते हैं तो दैट विल बी 224, उसका रियल जो डेसिमल नंबर आएगा, बट हमें कहाँ पे टारगेट करना है 223, तो हम इस बिट को फिर ऑफ करेंगे। फिर आपने बोला कि 16 वाला जो बिट है वो हम ऑन कर सकते हैं, चलो ये बिट मैंने ऑन कर दिया, तो यानी कि 192 में मैं अगर 16 ऐड करता हूं तो दैट विल बी 192 और 16 हम लोग ऐड करते हैं तो दिस विल बी टू जीरो, दिस विल बी 208, यानी कि एक बिट आपने ये ऑन कर दिया, राइट। वी हैव जस्ट 0 हमने ये वाला बिट किया है, थर्ड एंड फोर्थ को हमने ऑन कर दिया जिसका वैल्यू है 16। इसके बाद फिफ्थ बिट पे अगर आप जाते हैं तो उसका वैल्यू है 8, यानी कि 208 में अगर आप 8 ऐड करते हैं दैट वुड बी 216, और 216 के बाद आप ये वाला बिट ऑन करते हैं दैट विल बी टू टू जीरो, फिर आप नेक्स्ट बिट ऑन करते हैं that will be two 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 triple time, right. और इसके बाद का भी बिट आप ऑन करते हैं तो दिस विल बी, यानी कि थर्ड ऑक्टेट में इसका बाइनरी कन्वर्जन आप निकालते हैं तो आपने यहाँ मिडिल में एक बिट को ऑफ कर दिया। In case of net mask आप ऐसा नहीं कर सकते हैं, यानी कि इसी के बेसिस पे मैं ये बोल रहा हूं आपसे कि ये आपका एक इनवैलिड नेट मास्क है। और सेम दूसरे नेट मास्क पे भी आप देखते हैं ना, और इसका भी बाइनरी कन्वर्जन आप स्टार्ट करते हैं तो we have the first octet में एट टाइम्स वन आपको लिखना पड़ेगा and you have to put the zero. तो हम जीरो ऐसे बीच में किसी भी बिट को अननेसेसरी ऑफ नहीं कर सकते हैं Subnet Mask के केस में। आईपी आप रेंडमली कुछ भी ले सकते हैं। आईपी का अगर जैसे 192.168.10.0, इसका अगर मैं बाइनरी कन्वर्जन लिखूंगा तो हो सकता है सीक्वेंशियल ऑर्डर में कहीं पे जीरो भी मेरे को लेना पड़े। जरूरी नहीं है कि सीक्वेंशियल ऑर्डर में ही बिट्स आपके ऑन होंगे, तो वो आईपी के केस में एप्लीकेबल होता है, but not in case of subnet mask. Subnet mask में हमेशा बिट्स को आपको सीक्वेंशियल ऑर्डर में ही स्टार्ट करना पड़ेगा। एक और जस्ट सिंपल सा मैं आपके सामने यहाँ पे प्रेजेंटेशन करके we will proceed with the next. CIDR से आप Subnet Mask कैसे फाइंड कर सकते हैं, तो उससे पहले अगर आपके सामने ये नेट मास्क लिखा है तो इसका CIDR Value क्या होगा? You can just say eight bits हमने यहाँ पे ऑन करे, एट बिट्स हमने यहाँ पे ऑन करे, टू टू फोर का बाइनरी कन्वर्जन क्या होगा? आप सीधा सा बोल सकते हैं सर ये आप ऑन कर दीजिए, ठीक है, स्टार्टिंग के तीन बिट्स और इनका डेसिमल नंबर अगर हम कैलकुलेट करते हैं तो we have the two two four, यानी कि हम सीधा सा बोल सकते हैं इसका जो CIDR कन्वर्जन जो होगा that will be eight plus eight sixteen और प्लस थ्री, तीन बिट आपने ऑन करे हैं तो दैट विल बी सिक्सटीन, यानी कि वन नाइन स्लैश नाइनटीन, राइट। अब लेट सपोज आपके सामने यहाँ पे मैंने एक वैल्यू लिखा स्लैश ट्वेंटी फाइव, इसका नेट मास्क क्या होगा? तो आपको कुछ नहीं करना, एट एट बिट्स को आपने ऑन करके स्टार्ट करना है, यानी कि मैं अगर फर्स्ट स्टार्टिंग के तीन ऑक्टेट्स के बिट्स को ऑन करता हूं तो वी हैव द ट्वेंटी फोर, और नेक्स्ट मैंने एक बिट और ऑन किया दैट इज ट्वेंटी फाइव। मैंने आपको बोला था CIDR बिट्स का मतलब होता है कि एक नेट मास्क में जितने बिट आपके ऑन होते हैं या जिन बिट्स को आप वन करते हैं और उनको अगर आप काउंट करें, जितना काउंट आपका टोटल आता है that is your CIDR value. तो हमने 255 means 8 bits on, again 8 bits on, again 8 bits on, right. So we have the 24 और एक बिट हमने और ऑन कर दिया, 25 बिट्स मैंने ऑन करे एंड 7 बिट्स को मैंने कर दिया off. That means we can say इसका जो नेट मास्क होगा 255 255.128। ये चीज आपको ध्यान रखना है। तो एक नंबर और मैं आपको दे रहा हूं स्लैश ट्वेंटी सेवन, इसका कैलकुलेशन आप खुद करें, आंसर मैं इसका कर देता हूं, that should be 255 255 255 224। ये आपका नेट मास्क एक्चुअल में होगा क्योंकि तीन बिट्स हमने एडिशनली ऑन करें, 24 बिट्स हमारे ऑन है ऑलरेडी, तो इनका जो डेसिमल नंबर आएगा 255 255 255। लास्ट वाले ऑक्टेट में तीन बिट अगर मैं ऑन करता हूं तो स्टार्टिंग के इन तीन बिट्स को अगर हम ऑन करते हैं तो we have the 128, 64 and 32। तो इसका टोटल एडिशन आप लोग करेंगे that will be equal to 224, right. तो इस लेक्चर में सिंपल मैंने आपसे बात किया है कि Subnet Mask क्या होता है, क्लास फुल आईपी एड्रेसेस क्या होते हैं, क्लास लेस आईपी एड्रेसेस क्या होते हैं, what is the meaning of CIDR value. तो आपको सीधा सा याद रखना है, जब आप आईपी एड्रेसेस को ब्रेक करना स्टार्ट करते हैं, और इस प्रोसीजर को हम सबनेटिंग बोलते हैं। अगले लेक्चर में मैं सबनेटिंग की आपसे बात करूंगा, what is the meaning of subnetting, but CIDR value का एक एग्जैक्ट जो डेफिनेशन होता है, it is use to calculate और find out the subnet mask of classless IP addresses, right. तो क्लास फुल हम उनको बोलते हैं जिनके साथ डिफॉल्ट मास्क होता है, क्लासलेस उनको बोलते हैं जब हम डिफॉल्ट को छोड़ के दूसरा हम कोई एड्रेस CIDR value हम जब यूज करते हैं, राइट। और class A, B and C का डिफॉल्ट मास्क क्या होता है, डिफॉल्ट CIDR values क्या होते हैं। तो we have the default class A का CIDR value slash eight, slash sixteen, slash twenty four, ठीक है। तो इतना ही डिस्कशन मैं इस पर्टिकुलर लेक्चर में करता हूं। आपके क्वेरीज हों तो कमेंट बॉक्स में आप टाइप कर सकते हैं। Thanks for watching.